हेलो एवरीवन कैसे हो आप लोग तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप कैपकट में टेंपलेट यूजे करके कुछ इस तरह की वाइरल इंस्टाग्राम रिल वीडियो एडिटिंग कर सकते हो तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर से देखना और चली वीडियो को स्टाट करते हैं So वीडियो हम बनाने वाले हैं कैपकट का टेंपलेट यूज करके तो सबसे पहले आपके पासे कैपकट एप होना चाहिए अगर आपके पासे CapCut एप नहीं है दिन इसे आप सर्च वगरा करके इंस्टॉल कर लेना आप तो हो ही चला का आप सर्च करके इंस्टॉल कर ही लोगे ठीक है अब आपको अपना CapCut को जस्ट ओपिन करके छोड़ देना है जी हाँ अपने CapCut को इस तरीके से ओपिन करके सिर्फ इसे मिनिमाईज कर देना ओके नौ अब आपको जो टैंपलेट हम यूज करने वाले ना उससे टैंपलेट लिंक के ओपर क्लिक करना होगा तो टैंपलेट ओपर क्लिक कर लेता हूं। जैसे हाँ आप लिंक के ओपर क्लिक करोगे हैं आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज ओपिन होगा जिसमें कि आपको यह टैंपलेट मिल जागा और इस टैंपलेट को दस मिलियन से भी जादा लोगोंने यूज कि ऐसम में कितना जादा लोगों ने से यूज किया मतलब कितना ज़्यादा ये ट्रेंड पे है ठीके तो इसे हम यूज करने वाले हैं इसका यूज करके व्यूड़ो बनाने वाले हैं जो कि काफी असान है आपको यहाँ पर यूज टेंप्लेट को अप्शन दीख रहा होगा इसको पर क्लिक कर देना ठीक है यहां पर अपको क्लिक करो देन आपका आपको अपना वीडियो का यूज करके बिल्कूल सेम टू सेम वीडियो बना सकतो वोभी सिर्फ एक क्लिक में जैसे कि आप यहां देख सेम्पलेट टो ओपन हो गया है और सेम एडिटिंग हमें यहांपे मिल गया है ठीक है आपका वीडयो बनके रियड़ी हो जागा जैसे के आप देख़ पा रहा हो ठीक है आप देख पार हो से भिल्कुल आद्योड को कि एहां पर सुर्फ आपने Voodoo को सेलेaround के ऐड़ी हो चुग है को हमारा Then post on capcut है इसे कम करके मतल Im각ה ile करके आपको यहां से इस इसको सेलेक्टी करना है थीकर आगर आप चाहो तो टीक टोक वेरा में अपलोड कर सकतू बर जहां तक मुझे पता है इंडिया में तो टीक टोक बंध है तो सिर्फ इसेको को सेलेक्ट करना फिर सेव टु डिवाइस को उपर क्लिक करते ना आपके डिवाइस में ये वीडियो सेव हो जाएगा तो आई होप आपको ये जो तरीका है या फिर ये जो टैंप्लेट है या फिर ये जो एडिटिंग है ये पसंद आये होगा and definitely ये समय से कुछ ना कुछ त पसंद आई ही गया होगा तो वीडियो को लाइक कर ही दो ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई